एक बार एक आलू राजा किसी बुद्धिमान सब्जी को अपना प्रधानमंत्री बनाना चाहता था, इसीलिए उसने एक योजना बनाई और पूरे राज्य में घोषणा करवा दी कि जो भी एक पहेली का जवाब देगा वह उसे ही अपना प्रधानमंत्री बनाएगा। फिर सभी सब्जियां उस सभा में आ गए। फिर आलू राजा पहेली बुझाने लगे।
एक आदमी के पास एक शेर, एक बकरी और घास का एक परिंदा है और वहीं बगल में भी एक नदी है। अब बताओ वह व्यक्ति तीनों को किस प्रकार नदी पार ले जाएंगे ताकि शेर बकरी को और बकरी घास को ना खा सके, जबकि नाव में एक ही बार में सिर्फ दो ही लोग जा सकते हैं। अब बताओ वह आदमी क्या करेगा?
फिर सभी सब्जियां सोचने लगे और बहुत से सब्जियों ने इस पहेली को हल करने की कोशिश की, लेकिन कोई संतोषजनक उत्तर नहीं दे पाया। तभी एक बैगन आलू राजा के पास आया और बोला,
महाराज, पहेली के लिए मेरा हल इस प्रकार है। वह व्यक्ति पहले बकरी को नदी के पार लेकर जाएगा, फिर वो शेर को नदी पार कर ले जाएगा, फिर बकरी को अपने साथ वापस लेकर जाएगा, तब वह घास को लेकर जाएगा और फिर बकरी को लेकर जाएगा। इस प्रकार तीनों नदी पार हो जाएंगे।
फिर आलू राजा उसकी चतुराई एवं बुद्धिमानी से अत्यधिक प्रसन्न एवं प्रभावित हुआ और उसे अपना प्रधानमंत्री नियुक्त कर दिया। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी कहानी आप लोग comment box में हमें ज़रूर बताइएगा और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए होंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।